22 जनवरी को अयोध्या में होने वाली प्रभु श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर जहां सारा देश उत्साहित है, वहीं कानपुर की महापौर प्रमिला पाण्डेय भी राम धुनि में मगन नजर आईं। इतना ही नहीं, उन्होंने सहारा समय की टीम से बात करते हुए कहा कि 14 जनवरी से वो कानपुर के 110 वार्डों में स्वयं जाकर या उनके पार्षदों के साथ जाकर मलिन बस्तियों में लाखों की संख्या में कुम्हारों के हाथों से बने मिट्टी के दियों का वितरण करेंगी। साथ ही साथ कानपुर के मिनी अयोध्या कहे जाने वाले रामलला मंदिर को भव्य तरह से सजाकर कानपुर में भी रामराज्य के जश्न की शुरुआत करेंगी। इतना ही नहीं, महापौर ने ये भी बताया कि वो संपूर्ण कानपुर के धर्म गुरुओं के साथ बात कर चुकी हैं, जिसके बाद कानपुर के सभी धर्मस्थलों को भी दीपों से सजाया जाएगा। इसके लिए सभी धर्मों ने अपनी सहमति दर्ज कराई है। इसके साथ ही सहारा समय संवाददाता अनुराग श्रीवास्तव से खास बातचीत में बीजेपी के महापौर ने और क्या कुछ कहा, आइए आपको सुनवाते हैं।
22 तारीख को श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा है अयोध्या में, जिसकी जो एक निगाहें हैं समूचे विश्व की इस वक्त भारत देश पर है और यूँ कह सकते हैं कि अयोध्या पर है, क्योंकि अ, अगर कहा जाए तो लगभग लगभग 5000 वर्षों से इस दिन का इंतज़ार किया जा रहा था और आखिरकार तारीख दिन सब सुनिश्चित हो चुका है। लेकिन इसी को देखते हुए कानपुर की जो महापौर हैं उन्होंने आज एक ऐलान किया है कि अयोध्या के साथ साथ संपूर्ण कानपुर जगमगाएगा उस दिन दियों से, और ये किस तारीख से किस तरह से शुरू होगा इस पर बात करने के लिए हमारे साथ कानपुर की महापौर हैं, उनसे जानेंगे कि क्या खास आखिर होने वाला है। अ, सबसे पहले महापौर जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका सहारा समय पर। किस तरह से ये अंदाज होगा, क्या होगा खास होगा 22 जनवरी का दिन?
देखो, हम लोग कल से गाना गाते हुए राम आएंगे आएंगे राम आएंगे, राम आएंगे आएंगे राम आएंगे, राम आएंगे तो अंगना सजाएंगे, अपने कानपुर को अच्छा सा सजाएंगे, अपने कानपुर को घर घर दीपक जलाएंगे, अपने कानपुर में मंदिर को सजाएंगे, राम आएंगे आएंगे राम आएंगे, राम आएंगे, राम आएंगे आएंगे राम आएंगे। जय जय श्री राम।
तो अगर बात करी जाए तो क्या खास आज के दिन यहाँ पर आपने तय किया कि इस प्राण प्रतिष्ठा को जो अयोध्या में होने वाली, कानपुर से उसका किस तरह से नाता जोड़ेंगी आप?
देखिए, कानपुर का नाता तो राम से बहुत पुराना है, क्योंकि यही वो जगह है जहाँ पर राम की पत्नी श्रद्धेय माँ मेरी सीता यहीं बिठूर में आई थी, तो राम को पूरे परिवार को यहाँ आना पड़ा था। ये वही कानपुर है जहाँ पर माँ सीता थी, जहाँ पर पुरुषोत्तम राम आए थे। और यहाँ पर रामलला का मंदिर रावतपुर में है। तो हमारा कानपुर से तो बहुत बड़ा लगाव है।
अगर बात करी जाए तो रामलला को भी मिनी अयोध्या के नाम से जाना जाता है यहाँ पर, तो उस मंदिर की बात करी जाए, साथ ही साथ कई आपने धर्म गुरुओं से भी बात करी है, किस तरह से कानपुर को सजाने का प्लान है?
देखिए, मैं अपने कानपुर को सजाने के लिए मैंने सभी धर्म गुरुओं को बुलाया है कि मैं मेरा मैंने सबसे प्रार्थना किया कि मेरा शहर जो है, मेरा कानपुर, मेरा प्यारा कानपुर, उस दिन राम के आने के उस उपलक्ष्य में, राम के वहाँ विराजमान सा, साढ़े पाँच हज़ार साल बाद जो राम आ रहे हैं, उन, उनके उपलक्ष्य में पूरा शहर, चाहे वो मंदिर हो, चाहे वो मस्जिद हो, चाहे गुरुद्वारा हो, चाहे जितने मेरे मंदिर हो, छोटे बड़े सब मंदिर हो, सब एकदम ऐसे सजे, ऐसे सजे कि लोग याद करें अयोध्या के बाद मेरा कानपुर ही नंबर एक पर आए। ऐसी मैं कामना करती हूँ और अपने शहरवासियों से प्रार्थना करती हूँ कि वो उसको सजाने में उतने मेरा साथ दें। मैं सारे मलिन बस्तियों में अभी दस तारीख से या पंद्रह तारीख से अपने पार्षदों के साथ मिल के सब मलिन बस्तियों में दिया दूंगी, चच्चर पचपन हज़ार दिया, क्योंकि अगर लाइटिंग नहीं हो तो अगर वहाँ दिया जले जो आज के पचास साल पहले लोग जलाते थे, तो एकदम एकदम दिवाली जैसी होगी। जिस तरीके से राम अयोध्या से में आए थे रा, राजा रावण को मार के और लोगों ने पूरा देश क्या कहते हैं कि दिवाली मनाई थी, उसी तरीके से जब भगवान विराजमान होंगे तो पूरा होगा।
तो एक ये अच्छा प्रयास है। अगर बात करिए दियों की, अगर बात करी जाए आप वितरण करेंगी तो कहीं ना कहीं आपके इस प्रयास से रोजगार भी मिलेगा कुम्हारों को। लगभग कितने दिए बांटने का एक संकल्प है या कितने लगभग?
मैं तो कम से कम सवा लाख दिए बंटवाऊंगी। और सफाई जितने मंदिर हैं, छोटे बड़े, जितने मस्जिद हैं, जितने गुरुद्वारे हैं, सब एकदम चकाचक साफ करा दूंगी। चौदह तारीख से मैं खुद पूरा चौबीस घंटे लग के, रात दिन लग करके सब साफ सफाई करा करके।
तो यदि हमारे साथ कानपुर महानगर की लोकप्रिय या कह सकते हैं कि जनप्रिय महापौर प्रमिला पाण्डेय, जिन्होंने एक संकल्प लिया है कि 22 तारीख को जो अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा होगी उससे पूर्व एक जो सप्ताह है उसको एक यादगार सप्ताह बनाने का दौर जारी होगा और 14 तारीख से ही इस दिन को कानपुर से यादगार बनाने की शुरुआत होगी। कानपुर से वीडियो जर्नलिस्ट रवि शर्मा के साथ सहारा समय के लिए अनुराग श्रीवास्तव।